किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। आप सबको पता है कि ये कृपाल सागर का ताइवान पिंक का बाग है जो तीन एकड़ में है। इसमें 1200 पौधे लगे हुए हैं, 12 बाई 6 पर। इसकी कटिंग हमने 5 मई से लेकर 10 मई तक की थी। उसके बाद हमने इसमें दो पानी दिए थे और पानी देने के बाद हमने इसमें पाँच जून को हमने एक स्प्रे किया था, जो मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था। आज मैं दिखाता हूं कि इसकी स्थिति क्या है और अब आपको क्या देखरेख करनी है और क्या सावधानी बरतनी है। जब से हमने इसमें स्प्रे किया था उसके बाद हम इसमें दो पानी दे चुके हैं। यहाँ की ज़मीन अगर आप देखो तो देखिए ज़मीन में दरारें पड़ गई हैं, जबकि इसमें पानी दिए पाँच छः दिन ही हुए हैं। ये देखिए खाद भी कुछ कुछ दिख रहा है। यहाँ पर हमने खाद लगाया था और पानी दिया। आप ये देखेंगे कि यहाँ पर ये थोड़ी घास भी है। हम इस घास को न तो साफ करा रहे हैं क्योंकि इसमें यहाँ पर खाद नहीं है, और साफ इसलिए नहीं करा रहे हैं कि एक तो सफाई में हमारा खर्चा होगा, चाहे हम इसमें हर्बिसाइड का प्रयोग करें, चाहे हम इसे हाथ से सफाई कराएं, हमारा उसका खर्चा होगा। दूसरा क्या होगा कि ज़मीन बिल्कुल गंजी हो जाएगी और इस समय टेम्परेचर 44 डिग्री के आसपास चल रहा है। इस घास से जो ज़मीन है वो ढकी हुई है और यहाँ का तापमान कम है, इसलिए इसे मैं नहीं छुड़ा रहा हूँ, छुड़वा रहा हूँ। लेकिन हाँ, जो बड़े-बड़े जैसे कांग्रेस घास वगैरह होती है उसको मैं कटवा देता हूँ। ये तो बात हुई अब तक के किए हुए कार्य की। अब मैं इसकी प्रोग्रेस दिखाता हूँ आपको। आप यहाँ पर आइए, ये देखिए कि जैसे मैं बताता था, ये तीसरा पत्ता है जोड़ा, इस पर ये कलियां निकली हैं। ये देखिए, ये जो बर्ड्स हैं इन्हें कलियां बोलते हैं। और फिर चौथे पत्ते पर निकली हैं और कुछ में पांचवें पर भी निकलेंगी, नहीं तो तीसरे और चौथे पर ही निकलकर ख़त्म हो जाएंगी। आप देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, लगभग यहाँ पर दस कल्ले निकले हुए हैं जो शाखाएं हैं, और दस कल्लों पर लगभग चालीस कम से कम अमरूद आएंगे। अगर हम 40 अमरूद को 200 ग्राम का भी एक अमरूद माने तो हमारे आठ किलो अमरूद होंगे। इस हिसाब से हमारे पूरे पौधे पर अगर आप देखेंगे तो कम से कम हमें तीस किलो अमरूद अवश्य मिलेंगे, हो सकता है चालीस किलो भी मिल जाए। अब ये जो कलियां हैं, इस टाइम हमने इनमें जो स्प्रे किया था बारह इकसठ जीरो और अलीका जो सिजेंटा की आती है या आयरोका जो इफ्को की आती है, वो इसलिए किया था कि यहाँ पर पत्ते न खाएं। और आप देखें मेरे पत्ते बिल्कुल सब के सब स्वस्थ हैं। एन पी के बारह इकसठ जीरो के साथ मैंने एक ग्राम बोरोन, दो ग्राम चिलेटेड जिंक और मैंने मिलवाया था इसमें आयरो का पॉइंट थ्री एम एल यानी तीन एम एल प्रति दस लीटर। अब हम इसमें दो कार्य करेंगे। इस टाइम गर्मी बहुत है, स्प्रे हमेशा शाम के समय करें। मुझे इस पौधे में, आप इस पौधे को देख लीजिए और ये पूरा बाग देख लीजिए, इसमें कहीं कोई कमी नज़र नहीं आई। कल मैंने इसको अच्छी तरह देखा और भरपूर कलियां आ रही हैं इसमें। आज शाम को हम इसमें एक स्प्रे और करेंगे, लेकिन ध्यान ये रखना है उन भाइयों को नहीं करना है जिनके फूल खिलने लगे हों। अगर उन्होंने पहले कटिंग कर दी थी और उनके फूल खिलने शुरू हो गए तो वे न करें। ये जो स्प्रे होगा इसमें आप मिलाएंगे एन पी के बारह इकसठ जीरो। बारह इकसठ जीरो आपकी इसको मजबूत करता है, जो ये कलियां के डंडे डंठल होती हैं इनको मजबूत करता है और वानस्पतिक वृद्धि को थोड़ा रोककर इसमें कलियां निकालने का काम करता है। जो बची हुई हैं वे भी कलियां आ जाएंगी और पूरी की पूरी कलियां आ चुकी होंगी। आप इसमें मिलाएंगे एक ग्राम प्रति लीटर बोरोन। बोरोन का काम बहुत अच्छा होता है, एक फल को सेट करने में काम आता है और दूसरा थोड़ा पौधे में ठंडक भी रखता है। जो कलियां होती वो ठंड भी रहेंगी। गर्मी बहुत पड़ रही है, चवालीस डिग्री के आसपास तापमान है जो दोपहर को कई घंटे तक रहता है और ये कलियां गिर न जाएं इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है। तीसरी चीज़ इसमें मिलाएंगे, अगर आपको कहीं भी कोई लग रहा है, जैसे कोई ये देखिए कहीं कोई अगर कीट पतंगे का आपको थोड़ी भी आशंका है तो दो एम एल प्रति लीटर इसमें डाइमेथियोट मिला सकते हैं या आप नीम का तेल मिला सकते हैं। जो भी दो एम एल प्रति लीटर या पाँच एम एल प्रति लीटर जो भी नीम का तेल आप यूज कर रहे हैं, या आप इसमें प्रोफेक्ट सुपर दो एम एल प्रति लीटर वो भी मिला सकते हैं। ये हुई तीसरी चीज़। इन तीनों में से कोई भी मिलाइए आप।
जो चौथी चीज़ है वो एक फंगिसाइड अवश्य मिला दीजिए सर। इस समय पता नहीं है कि कल मौसम कैसा हो, हो सकता है तेज़ हवाएं चलें, थोड़ा टेम्परेचर गिर जाए, प्री मानसून बारिश हो जाए, तो फंगस की कोई समस्या नहीं रहेगी और आपकी कलियां सुरक्षित होंगी। इसके लिए आप दो ग्राम प्रति लीटर सी प्लस एम यानी कार्बनडीज प्लस मैनकोजब, जो कि कई कंपनियों का आता है, मैं तो इफ्को का यूज करता हूँ, आप यूपीएल का साफ भी कर सकते हैं, दो ग्राम प्रति लीटर। इन चारों को मिलाइए और आप इसमें एक स्प्रे कर दीजिए। अब आपको जिंक नहीं मिलाना है जो हमने पिछली बार मिलाया था। अच्छी तरह से स्प्रे कर दीजिए और पानी दे दीजिए। आपको ज़मीन खुश्क नहीं रखनी है, पानी हमेशा चाहिए, नहीं तो पत्तियां मुरझाने लगती हैं और जैसे ही पत्तियां मुरझाएंगी ये सारी की सारी कलियां ड्रॉप हो जाएंगी। पूरी की पूरी सावधानी हमने बरत ली है और इस समय मैं इसमें आज शाम को स्प्रे कराऊंगा और स्प्रे कराकर मेरा करीब दो घंटे लगेंगे इसमें स्प्रे करने के पास। मेरे पास तीन मशीन हैं स्प्रे करने की और तीन मेरे साथी हैं जो कार्यकर्ता हैं वो करते हैं। और उसके बाद हम इसमें पानी देंगे और दो पानी लगातार देंगे फिर हम, तब तक शायद प्री मानसून बारिश भी हो जाए और हमारे फूल खिलने लगेंगे। जैसे ही मेरे फूल खिलने होंगे तब मैं इसको दूसरा भाग दिखाऊंगा। ये भाग जो है आपका सीरीज में है, ये जो अमरूद की मैं सीरीज दिखा रहा हूँ 416.1 है शायद इसका नंबर, जो पहले वाली थी, जो पहले वाली वीडियो थी उसका नंबर था शायद 416.1, इसका नंबर होगा 416.2। इसी प्रकार जितनी भी होंगी मैं आपको बताता रहूँगा और आप मेरे साथ चलते रहिए। जिन भाइयों के छोटे बाग हैं, एक एकड़ है, थोड़ा वो है, तो आप उसमें थोड़ा थिनिंग का कार्य भी कर सकते हैं। देखिए हमारे लिए ये पॉसिबल नहीं है, जैसे ये है इसमें, तो कुछ आप इसमें से हटा सकते हैं इस तरह से, क्योंकि बहुत ज़्यादा आप अगर रखेंगे तो आपको ही प्रॉब्लम होगी। अगर कुछ थिनिंग कर देंगे तो मैंने कई वीडियो में दिखाया है, तो आपको उसके आश्चर्यजनक परिणाम मिलेंगे। लेकिन इतने बड़े बाग में ये कार्य बिल्कुल भी संभव नहीं है, इसलिए मैं इसमें स्प्रे के बाद कुछ भी नहीं करूंगा, सिर्फ दो पानी दूंगा। किसान साथियों, इस बार मेरा एक उद्देश्य था कि जैसे जैसे मैं करता चलूं वैसे ही आपको दिखाता चलूं।
बने रहिए।
रहिए मेरे साथ और लीजिए सर्दियों की फसल। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।